विकल्प बहुत मिलेंगे मार्ग भटकाने के लिए, संकल्प एक ही काफ़ी है मंजिल तक जाने के लिए। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 14 अगस्त और जितने भी करंट अफेयर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बने इस वीडियो में आपके लिए लेकर आ गया हूँ। साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट्स भी देखेंगे। इस वीडियो को लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। आज की वीडियो की PDF फाइल आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy की लर्निंग है प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके आप हमें फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया, तो उसमें क्लिक करके आप हमें फॉलो कर सकते हैं और मेरे द्वारा बनाए गए वीडियोस को बिल्कुल फ्री में वहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों जो लोग चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको डेली इसी टाइम पे मॉर्निंग में करंट अफेयर्स की वीडियोस मिलती रहे। वीडियो पसंद आए तो ज-, लाइक जरूर करिएगा, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ ताकि उनकी भी मदद हो सके। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, रोजर्स कप 2018 के विजेता कौन है? तो दोस्तों रोजर्स कप 2018 की विजेता है राफेल नडाल, यानी ऑप्शन बी राइट है। देखिए दोस्तों 17 बार के ग्रैंड स्लैम चैंपियन जो है राफेल नडाल ने टोरंटो में रोजर्स कप का अपना चौथा कनाडाई मास्टर्स एक हज़ारवां खिताब जीत लिया है। और आपको बता दें कि उन्होंने जो दोस्तों यूनानी किशोर स्टाफानोस को हराया है। किसको हराया है? यूनानी किशोर स्टाफानोस को हरा दिया है। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि इस जीत के साथ ही नडाल ने अपना अस्सीवां एटीपी वर्ल्ड टूर खिताब जीता है। और बता दें कि साल की पांचवी जीत हासिल की है इन्होंने, ठीक है। तो रोजर्स कप 2018 के विजेता कौन है? ये है राफेल नडाल। इन्होंने किसको हराया है? किशोर स्टीफानेस को। और 17 बार के ग्रैंड स्लैम चैंपियन है राफेल नडाल। और राफेल नडाल कहाँ के प्लेयर है? तो ये टेनिस के, स्पेन के जो तो टेनिस खिलाड़ी हैं, विश्व के नंबर 1 प्लेयर हैं ये, और 17 ग्रैंड स्लैम जीता है, ठीक है। वहीं बात करें नोवाक जोकोविच की दोस्तों, तो इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। आपको कंट्री यहाँ पे याद रखनी है, अक्सर कंट्री पूछ लिया जाता है रेलवे, SSC और बैंकिंग एग्जाम में, तो कंट्री याद रखें। नोवाक जोकोविच है दोस्तों, ये साइबेरिया के, ठीक है, साइबेरिया से खेलते हैं, और राफेल नडाल स्पेन से। वहीं बात करें एंडी मरे की, तो ये दो दोस्तों ब्रिटेन के लिए खेलते हैं, ठीक है, ब्रिटेन के लिए। ये सारे जो तो टेनिस फेमस टेनिस प्लेयर हैं, ठीक है। तो रोजर्स कप 2018 का विजेता कौन है? ये है राफेल नडाल। इन्होंने किसको हराया है? किशोर स्टाफानोस को हराया है। और इनका जो दोस्तों एटीपी का, अ, सौवां एक हज़ारवां खिताब है, जबकि इस साल उन्होंने पांचवी जीत हासिल की है, ठीक है। चलिए इसी तरह मैं हर क्वेश्चन में एक्स्ट्रा फैक्ट शेयर करता हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज है आज के वीडियो में। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा। आज टारगेट रखते हैं दोस्तों 15,000 लाइक्स का, तो यदि आपको वीडियो पसंद आए तो फटाफट से लाइक करके और इसे ज़्यादा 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 शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुप में, जो भी एजुकेशनल ग्रुप है आपका व्हाट्सएप और फेसबुक, उनके साथ जरूर शेयर कर दीजिए दोस्तों, शेयर करके सपोर्ट जरूर करिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने बिजली मंत्रालय के लिए अपीली न्यायाधिकरण के रूप अध्यक्ष के रूप में शपथ ग्रहण की है? तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन है मंजुला चेल्लूर। ठीक है, देखिए दोस्तों न्यायमूर्ति मंजुला चेल्लूर ने हाल ही में बिजली मंत्रालय के लिए अपीली न्यायाधिकरण के अध्यक्ष के रूप में शपथ ग्रहण की है। और आपको बता दें कि इससे पहले जो है तो ये मंजुला चेल्लूर जो है तो बॉम्बे हाई कोर्ट की मुख्य न्यायाधीश थी। ठीक है, बॉम्बे हाई कोर्ट की मुख्य न्यायाधीश थी। ठीक है, तो हाल ही में किसने बिजली मंत्रालय के अपीली न्यायाधिकरण के अध्यक्ष के रूप में शपथ ग्रहण की है? मंजुला चेल्लूर। यहाँ पे दोस्तों बात बिजली मंत्रालय को हो रही है तो इससे रिलेटेड आपको सारे फैक्ट बता देता हूँ जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो बिजली मंत्रालय की स्थापना कब हुई थी? यहाँ पे पूछा जा सकता है स्थापना कब हुई थी, तो ये तो दोस्तों दो जून उन्नीस सौ बानवे में। कब हुई थी? दो जून उन्नीस सौ बानवे में स्थापना हुई थी। और जो वर्तमान में इसके स्वतंत्र प्रभार मंत्री हैं बिजली मंत्रालय के, वो हैं आर के सिंह। कौन है? आर के सिंह स्वतंत्र प्रभार राज्य मंत्री हैं ये आर के सिंह। ठीक है, और यहीं बात करें सुधा बालकृष्णन की, तो इससे भी रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाएगा क्योंकि इन्हें हाल ही में अभी आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की पहली सीएफओ यानी चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर नियुक्त किया गया है। आरबीआई की पहली सीएफओ ने किसको नियुक्त किया गया है? सुधा बालकृष्णन को। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसलिए आपको इसको नोट डाउन करके याद कर लेना है। ठीक है, सुधा बालकृष्णन। ठीक है, तो हाल ही में किसने बिजली मंत्रालय के लिए अपीली न्यायाधिकरण के अध्यक्ष के रूप में शपथ ग्रहण की है? ये की है मंजुला चेल्लूर ने। ठीक है दोस्तों, इससे पहले ये बॉम्बे हाई कोर्ट में जो तो मुख्य न्यायाधीश थी। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते उससे पहले बता दो आप हमारे Facebook page को जरूर लाइक कर लीजिए, वहाँ पे बहुत सारे मैं हैंड रिटन नोट शेयर करता हूँ साइंस के और भी बहुत सारे। उसके साथ साथ हमें Instagram पे फॉलो जरूर कर लीजिए, वहाँ पे आपको कोई भी सवाल या सुझाव पूछना हो या वहाँ पे भी बहुत सारे अपडेट्स मिलते हैं। Online Study Point के नाम से आईडी है Instagram की और फेसबुक, इन सब की लिंक भी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आपको। अगला क्वेश्चन है, अपना विकीपीडिया संस्करण प्राप्त करने वाली भारत की पहली जनजातीय भाषा कौन बन गई है? दोस्तों अपना विकीपीडिया संस्करण प्राप्त करने वाली भारत की पहली जनजातीय भाषा बन गई है संथाली, यानी ऑप्शन डी राइट है। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि मुख्य रूप से ये भारत, बांग्लादेश और नेपाल में बोली जाती है भाषा, और ये जनजातीय भाषा संताली को वैश्विक मान्यता मिली है जब इसे विकीपीडिया संस्करण अपनी स्क्रिप्ट प्राप्त हुई है। आपको बता दें कि झारखंड, पश्चिम बंगाल, ओडिशा, असम राज्यों में 6.4 मिलियन से, से जो तो अधिक लोगों द्वारा बोली जाती है। इसके अलावा आपको बता दें कि विकीपीडिया के लिए संथा, संथाली संस्करण प्राप्त करने की पहल छः साल पहले 2012 में शुरू हुई थी और ओल चिकी लिपि में लिखी गई संथाली वर्तमान में लगभग सत्तर हज़ार शब्द हैं। किस लिपि में लिखी गई? ओल चिकी लिपि में। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाता है भाषाओं से रिलेटेड, कॉन्स्टिट्यूशन का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि आठवीं अनुसूची में कितनी भारतीय भाषाएं शामिल हैं, तो इसमें बाईस जो है तो भाषाएं शामिल है। ठीक है, आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं शामिल है? बाईस। ये आपको क्वेश्चन याद रखना है, भाषाएं पूछ लेता है। ठीक है, और ये कहाँ कहाँ बोली जाती है संथाली भाषा? तो ये दोस्तों बोली जाती है मुख्य रूप से जो है तो असम, ओडिशा, छत्तीसगढ़, बिहार, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल में।
और इसके अलावा यहाँ पे एक फैक्ट बता दूँ आपको कि ये जो तो मुंडा भाषा परिवार की प्रमुख भाषा है, ठीक है, मुंडा भाषा परिवार की प्रमुख भाषा है संथाली, ठीक है, और मुख्य रूप से भारत, बांग्लादेश, नेपाल में भी बोली जाती है। तो अपना विकीपीडिया संस्करण प्राप्त करने वाली भारत की पहली जनजातीय भाषा कौन सी बन गई? ये बन गई संथाली। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, बीबीसी की women who change the world की सूची में मदर टेरेसा को कौन सा स्थान मिला है? तो बीबीसी की women who change the world की सूची में मदर टेरेसा को दोस्तों बीसवां स्थान प्राप्त हुआ है, बीसवां, ठीक है। देखिए दोस्तों, बीबीसी हिस्ट्री मैगजीन ने सौ महिलाओं की एक जो है तो पाठक के सर्वेक्षण का आयोजन किया था जिन्होंने दुनिया को बदल दिया है। इस चुनाव में दोस्तों आपको बता दें कि मैरी क्यूरी जो है तो उस महिला के रूप में वोट दिया गया है जिसने विश्व इतिहास पर सबसे महत्वपूर्ण प्रभाव डाला है। किसको? मैरी क्यूरी को। इसके अलावा दोस्तों राजनीति, खेल, विज्ञान, प्रौद्योगिकी और साहित्य क्षेत्रों में कई क्षेत्रों की महिलाएं सूचीबद्ध थीं। आपको बता दें कि भौतिक विज्ञान में नोबेल पुरस्कार जीतने वाली महिला पहली महिला थी मैरी क्यूरी, ठीक है। और पेरिस यूनिवर्सिटी में पहली महिला प्रोफेसर थी और दूसरा नोबेल पुरस्कार जीतने वाली पहली व्यक्ति थी। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि जो है तो इसमें टॉप है मैरी क्यूरी, आपको पता है। फिर सेकंड नंबर पर रोजा पार्क्स, थर्ड नंबर पर एमाइल पंखुर्थ, तो फोर्थ नंबर पर है एडा लवलेस और फिफ्थ पर है रोजलिंड फ्रैंकलिन। एक बार फिर रिपीट कर रहा हूँ, शीर्ष पर है टॉप पर मैरी क्यूरी, सेकंड पर रोजा पार्क्स, थर्ड पर एम एम ए लाइन, फोर्थ पर फोर्थ नंबर पर एडा लवलेस, फिफ्थ पर रोजलिंड फ्रैंकलिन, ठीक है। और इसमें मदर टेरेसा को कौन सा स्थान मिला है? बीसवां स्थान, तो ये आपको याद रखना है। इसके साथ साथ यहाँ पे बीबीसी के बारे में आपको बता देते हैं। बीबीसी का फुल फॉर्म है दोस्तों द ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन। कई बार आपने सुना होगा नाम, तो इसका आपको फुल फॉर्म याद रखना है द ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन. स्थापना हुई थी बीबीसी की 18 अक्टूबर 1922 में। कब हुई थी? 18 अक्टूबर 1922 में। इसका हेडक्वार्टर तो लंदन यूके में। कहाँ पे है? लंदन यूके में। और वर्तमान में विश्व का सबसे बड़ा प्रसारण संघ है बीबीसी, ठीक है। विश्व का सबसे बड़ा प्रसारण संघ है बीबीसी। फुल फॉर्म क्या है? द ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन, ठीक है। तो बीबीसी की women who change the world की सूची में मदर टेरेसा को कौन सा स्थान मिला है? मिला है बीसवां स्थान। और फर्स्ट नंबर पर कौन है? मैरी क्यूरी, जो कि भौतिक विज्ञान में नोबेल पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला थी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एग्जिम बैंक ने किस बैंक के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option C BRICS bank. BRICS bank को न्यू डेवलपमेंट बैंक भी कहते हैं। देखिए दोस्तों, एग्जिम बैंक ऑफ इंडिया ने वितरित खाता धारक ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी में सहयोगी शोध करने के लिए ब्रिक्स के साथ जो है तो विकास बैंकों के साथ एक बहुपक्षीय सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। इसके अलावा बता दें कि एग्जिम बैंक के प्रबंध निदेशक जो है डेविड रास्किन्हा द्वारा हस्ताक्षरित समझौते ज्ञापन ब्रिक्स इंटर बैंक सहयोग तंत्र के तहत सहयोग को मजबूत करने के उद्देश्य से सदस्य विकास बैंकों की वार्षिक बैठक की चर्चाओं के दौरान नतीजा था। यहाँ पे दोस्तों ब्रिक्स बैंक के बारे में बता दें, ब्रिक्स बैंक को न्यू डेवलपमेंट बैंक भी कहते हैं। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है?
दोस्तों इसका हेडक्वार्टर है शंघाई चाइना में। कहाँ पे है? शंघाई चाइना में है। इसके अलावा आपको बता दें दोस्तों कि इसकी स्थापना हुई थी जून 2014 में। वर्तमान में जो प्रेसिडेंट है दोस्तों न्यू डेवलपमेंट बैंक के, वो है भारत के के वी कामत। कौन है? के वी कामत वर्तमान में प्रेसिडेंट है। स्थापना हुई थी जून 2014 में। दोस्तों यहाँ पे एग्जिम बैंक की बात करें तो एग्जिम का फुल फॉर्म क्या है? एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक, ठीक है, export import bank of India, Exim bank, ठीक है। और इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बयासी में एग्जिम बैंक की, और इसके जो इसका हेडक्वार्टर है वो है मुंबई महाराष्ट्र में, ठीक है। कहाँ पे है? मुंबई महाराष्ट्र में। प्रबंध निदेशक कौन है? डेविड रस्किना, ठीक है। तो हाल ही में एग्जिम बैंक ने किस बैंक के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? ये किया है ब्रिक्स बैंक के साथ। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत अपना दूसरा चंद्र मिशन चंद्रयान टू कब लॉन्च करेगा? तो ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों तीन जनवरी 2019 को, ठीक है, तीन जनवरी 2019 को, यानी ऑप्शन डी राइट है। देखिए दोस्तों भारत तीन जनवरी 2019 को एक लैंडर और रोवर के साथ चंद्रमा पर उतरने के लिए अपना दूसरा चंद्र मिशन चंद्रयान टू लॉन्च करेगा। और आपको बता दें दोस्तों कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के अध्यक्ष के सिवान के अनुसार इसरो मिशन को लॉन्च करने का लक्ष्य कर रहा है, लेकिन यह मार्च 2019 की सतह पर लैंड होगा। इसके अलावा आपको बता दें कि चंद्रयान टू दोस्तों, चंद्रयान टू नामक मिशन की 800 करोड़ रुपए की लागत है और ये 3890 किलोग्राम चंद्रयान टू जिसे जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च वाहन एम के थ्री पर लॉन्च किया जाएगा। किस पे लॉन्च किया जाएगा इसे? जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च वाहन एम के थ्री पर लॉन्च किया जाएगा, ठीक है। और ये चंद्रमा के चारों ओर कक्ष में होगा और इसकी स्थिति का अध्ययन इसकी स्थलाकृति, खनिज विज्ञान और एक्सोफियर पर डाटा एकत्र करने के लिए करेगा। और दोस्तों यहाँ पे बता दें कि जो इसरो के वर्तमान अध्यक्ष हैं वो है कौन है? डॉक्टर के सिवान, बहुत महत्वपूर्ण है। इसरो का फुल फॉर्म क्या है? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसके अलावा इसरो का मुख्यालय है बेंगलुरु कर्नाटका में। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है। तो भारत अपना दूसरा चंद्र मिशन चंद्रयान टू कब लॉन्च करेगा? तीन जनवरी 2019 को, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, नेपाल भारत साहित्य समारोह दो हज़ार अठारह कहाँ शुरू हुआ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका ऑप्शन डी बीरगुंज में। कहाँ पे? देखिए दोस्तों नेपाल भारत साहित्य समारोह दो हज़ार अठारह ने बीरगुंज में शुरू हो गया है और त्यौहार का उद्घाटन प्रांत के जो मुख्यमंत्री हैं मोहम्मद लाल बाबू राउत ने किया था। और त्यौहार का उद्देश्य है दोस्तों भारत नेपाल संबंधों को मजबूत करना। नेपाल के जो वर्तमान में प्रधानमंत्री हैं वो खड़ग प्रसाद शर्मा ओली, नेपाल के जो वर्तमान राष्ट्रपति हैं वह विद्या देवी भंडारी और नेपाल की करेंसी है नेपाली रुपया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने बाढ़ प्रभावित केरल के लिए कितने करोड़ रुपए की सहायता राशि देने का फैसला किया है? तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, इसको आपको बिल्कुल याद रखना है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए सौ करोड़ रुपए। कितना? सौ करोड़। अगला क्वेश्चन है, किस पूर्व लोकसभा अध्यक्ष का तेरह अगस्त दो हज़ार अठारह को कोलकाता में नवासी साल की उम्र में निधन हो गया है?
दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सोमनाथ चटर्जी। देखिए दोस्तों, पूर्व लोकसभा अध्यक्ष जो हैं सोमनाथ चटर्जी का तेरह अगस्त 2018 को कोलकाता में निधन हो गया है। वो नवासी वर्ष थे और पिछले काफ़ी दिनों से सोमनाथ चटर्जी बीमार चल रहे थे। दोस्तों, बता दें कि जो लोकसभा के पहले अध्यक्ष थे वो थे जीवी मावलंकर। ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुका है। लोकसभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? वो थे जीवी मावलंकर यानी गणेश वासुदेव मावलंकर। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, किस देश में एशियाई खेल 2018 आयोजित किया जाएगा? ये पहले भी आपको बता चुका हूँ, एक बार फिर जो तो रिपीट हो रहा है तो आपको याद हो जाएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा इंडोनेशिया में। देखिए दोस्तों, खेल मंत्रालय ने एशियाई खेलों के लिए 804 सदस्यीय दल को मंजूरी दे दी है और एशियन गेम्स आपको बता दें कि अठारह अगस्त से इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता और पेलमबांग में आयोजित हो रहा है। ठीक है, तो किस देश में एशियाई खेल दो अठारह आयोजित किया जाएगा? इंडोनेशिया के जकार्ता में। चलिए अगला क्वेश्चन है, केरल बाढ़ से निपटने हेतु दक्षिणी नौसेना कमान द्वारा शुरू किए गए ऑपरेशन का क्या नाम है? इसका राइट आंसर है ऑपरेशन मदद। क्या नाम है? ऑपरेशन मदद। क्वेश्चन दोस्तों, किस राज्य सरकार ने तेरह अगस्त दो हज़ार अठारह से राज्य भर में संपत्ति पंजीकरण के लिए तत्काल सेवा शुरू की है? राइट आंसर है ऑप्शन ए पंजाब सरकार ने। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य पुलिस में आतंकवाद विरोधी अभियानों के लिए भारत की पहली महिला विशेष हथियार और रणनीति टीम शामिल की गई है? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी दिल्ली। ठीक है, दिल्ली पुलिस ने। चलिए अगला क्वेश्चन है, रेल मंत्रालय ने आरपीएफ भर्ती महिलाओं को कितने फीसदी आरक्षण देने की घोषणा की है? राइट आंसर है ऑप्शन बी पचास फीसदी, पचास परसेंट। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने एनडीआरएफ की कितने अतिरिक्त बटालियन के गठन को मंजूरी प्रदान की है? राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी चार। अब देख ले दोस्तों कल का आंसर। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में रक्षा औद्योगिक कॉरिडोर को किसने लॉन्च किया है? राइट आंसर था ऑप्शन ए निर्मला सीतारमन। लगभग बहुत से सारे स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था क्योंकि आप लोग रेगुलर वीडियोस देखते हैं। अब देख लेते दोस्तों आज का सवाल, आज का क्वेश्चन क्या है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। हाल ही में जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश कौन बनी है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। और बहुत ज़्यादा ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे, बहुत कम लोग कमेंट करते हैं, लगभग तीन से चार हज़ार लोग आज कमेंट करेंगे। ठीक है, और इससे रिलेटेड जो मैं फैक्ट बताया था आपको वो सारे फैक्ट भी बताना है। ठीक है, बहुत सारे फैक्ट मैं इससे रिलेटेड शेयर किया था। यदि आपने कल की वीडियोस देखी होगी तो आपको आंसर पता होगा, नहीं देखी तो जस्ट यहाँ पे प्ले होगी, आप देख लीजिए, बहुत सारे एक्स्ट्रा फैक्ट आपको मिल जाएंगे। ठीक है, और दोस्तों मैं यहाँ पे जो है तो एक वीडियो प्ले होगी जिसमें मैं फटाफट 2018 के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर किया हूँ, तो आप यहाँ पे भी क्लिक करके बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो देख सकते हैं, आगामी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और आप हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलिएगा, वीडियो पसंद है तो लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, जय हिंद, वंदे मातरम।